नमस्कार साथियों, नगरपालिका अधिनियम 2009 धारा 246 से 250 पिछली क्लास में 45 तक किया था अपन ने। छोटी छोटी धाराएं हैं, ज़्यादा मैटर नहीं है इनमें और सरल भी है। इसके अलावा मैंने अपनी मेरी जो ऑफलाइन क्लासें हैं, अभी मैंने नया बैच स्टार्ट किया है, उसके रिकॉर्डेड वीडियो मेरे ऐप पर उपलब्ध हैं। उसको भी आप अगर कोई देखना चाहता है, परचेज करना चाहता है तो कर सकता है। उसमें भी मैं पाँच पाँच छः छः धाराएँ करवा रहा हूँ और थोड़ा सा, क्योंकि धीरे धीरे पढ़ाने से एक्सपीरियंस भी होता है, अनुभव भी होता है, नए नए फैक्ट्स मिलते हैं, तो वो थोड़े से बिल्कुल अलग टाइप से हैं। मतलब कुछ कुछ मैटर हैं, थोड़ा मैटर अलग नहीं है, थोड़ा एक्सपीरियंस की वजह से उसकी व्याख्या वगैरह वो थोड़ा सा आ, उसको थोड़ा आराम से, आराम से कहने का मतलब है लंबी क्लासें ली है मैंने, धीरे धीरे आराम से मेरे क्लास के जो ऑफलाइन क्लासें हैं उन बच्चों को जो पढ़ाने के लिए जो बैच स्टार्ट किए हैं अभी, आ, वो भी आप अगर चाहो तो वहाँ से आप परचेज कर सकते हो, मेरे ऐप पे उपलब्ध हो जाएगा। और अगर नहीं चाहो तो कोई भी कोई दिक्कत नहीं है, आप यूट्यूब पर भी रेगुलर इसको आप देखो, बार बार देखो तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। और वहाँ देखते हो तो भी आपके लिए वहाँ नुकसानदायक नहीं होगा आपके लिए। पढ़ाने वाले तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरा पढ़ाने का जो तरीका देखना उसमें इस ये जो तरीका है, ये भी तरीका कई बहुत जनों ने पसंद किया है कि सर आप लाइन टू लाइन पढ़ा रहे हो। वहाँ पर भी मैं लाइन टू लाइन ही पढ़ा रहा हूँ, लेकिन और कुछ मतलब वो क्या ना बता रहा हूँ ना कि ज़्यादा जैसे पढ़ा रहा हूँ, मैं किताबें पढ़ रहा हूँ, मेरे संपर्क में बहुत सारे जो मेरे जैसे जो लॉयर वगैरह हैं और जो एपीपी वगैरह हैं, उनसे भी बात हुई तो उन्होंने मुझे कुछ चीज़ें बताई हैं कि इन इन धाराओं पे आप ज़्यादा ध्यान दो, कौन कौन सी धाराएँ, कौन कौन से पार्ट हैं, तो उनसे भी बात हुई तो उसके आधार पर वो मैंने बैच अभी मेरा ऑफलाइन जो बैच है वो स्टार्ट किया है, तो वो आप ऐप पे जाके देख सकते हो, आपकी इच्छा है। धारा दो सौ छियालीस, धारा दो सौ छियालीस, धारा चौदह छियालीस छियालीस में क्या कह रहे हैं? खतरनाक खुदाई, खतरनाक खतरनाक खुदाई, खुदाई मतलब वहाँ कर भी सड़क पर कहीं पर भी किसी से भी किसी भी स्थान पर ऐसी कोई खुदाई जिससे आने जाने वालों को, राहगीरों को या किसी पड़ोसी को आ, कुछ हानि होने, नुकसान होने का संभावना हो, तो वहाँ उस स्थिति में नगरपालिका क्या करेगी। आ, जैसे नगरपालिका की राय में किसी खान की खुदाई या किसी स्थान पर जमीन से पत्थर या मिट्टी निकालने से, यानी कहीं पर भी, जरूरी नहीं कि खान की खुदाई हो, खान की खुदाई भी हो सकती है किसी रेजिडेंशियल एरिया में, कोई आसपास में कोई खान हो, जैसे वैसे सामान्यतः शहरों के आसपास खाने तो कोई भी हो सकती है, खनिज की कोयले खान हो सकती है, मिट्टी खान हो सकती है, खड़िया मिट्टी है, मुल्तानी मिट्टी है, है मुड की मिट्टी हो सकती है, पीली मिट्टी की हो सकती है। तो वो आ, कोई खुदाई हुई है या किसी स्थान पर ज़मीन से पत्थर निकाले जा रहे हैं, तो उससे किसी पड़ोसी को खतरा उत्पन्न हो जाता है या उसकी पहुंच से खतरा उत्पन्न हो जाता है या न्यूसेंस उत्पन्न होता है, तो नगरपालिका लिखित नोटिस द्वारा उस व्यक्ति को खान की खुदाई या पदार्थों को हटाने का कार्य जारी न रखने, कहने का मतलब है कि भाई तुम वहां पे खुदाई नहीं करोगे, खुदाई को करने से आपको रोक सकता है, उसकी अनुमति नहीं देने को कह सकता है कि हम आपको इसकी यहाँ पर खुदाई की अनुमति नहीं देंगे और आप जो खुदाई कर रहे हो उसको आप रोक दो। नगरपालिका ऐसी व्यवस्था करे जिससे खतरे का निवारण हो और न्यूसेंस कम से कम हो और ऐसा निर्देश देवे। ऐसा यानी कहेगा आपको खुदाई नहीं करनी है, हम आपको परमिशन नहीं देंगे, और उसको निवारण करे, उसकी अगर खुदाई हो रही है तो उसका निवारण करें। लेकिन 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 अगर किसी खान की खुदाई राज्य सरकार द्वारा या इसकी ओर से या राज्य सरकार की अनुज्ञा या उसके किसी प्राधिकारी के अधीन कार्य करने वाले किसी व्यक्ति द्वारा किया जा रहा है तो नगर पालिका ऐसी कार्रवाई तब तक नहीं करेगी जब तक राज्य सरकार उसकी सहमति न दे दे। आई बात समझ में? यानी अगर कोई जैसे सरकार ने कोई लाइसेंस दे रखा है किसी खान की खुदाई के लिए और उस लाइसेंस का उपयोग करते हुए कोई ठेकेदार उसकी खुदाई कर रहा है या किसी अधिकारी के अधीन खुदाई हो रही है, तो फिर उसका कार्य को नहीं रोका जा सकता। उसके लिए फिर राज्य सरकार की अनुमति लेनी पड़ेगी। नगर पालिका उसकी रिपोर्ट भेजेगा राज्य सरकार को कि इस प्रकार के खान से इस क्षेत्र के लोगों को हानि हो सकती है, खतरनाक हो सकता है, तो उसको वो सहमति, राज्य सरकार की सहमति से ही होगा खुदाई को रोकना 245 के अंतर्गत। संकट को रोकने के लिए नगर पालिका खान के आसपास क्या करेगा, बाड़ लगवाएगा, हैं, और खर्च किससे लेगा, स्वामी से लिया जाएगा, यानी जो खान या खनिज का खान का जो मालिक है उससे लिया जाएगा। परिसरों का अनुज्ञप्ति के बिना पशु रखने, मुर्गी पालने के लिए उपयोग में नहीं लिया, यानी कोई आदमी, कोई बाड़ा है, कोई घर है, वहां पर कोई व्यक्ति क्या कर रहा है, आ, या कोई पशु रख रहा है या मुर्गी पाल रहा है, तो ऐसा नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि पशु पालने, मुर्गी पालने के लिए, मुर्गी पालन के लिए, पशुपालन के लिए नगर पालिका के द्वारा अलग से स्थान निर्धारित कर रखे हैं, तो आप वहीं करोगे, वहीं आपको जमीन दी जाएगी, यानी जमीन आप खरीदोगे, वहां पर बाड़ों के लिए अलग से निश्चित स्थान किए जाएंगे। कोई भी व्यक्ति किसी भूमि या परिसर का उपयोग ढोर यानी पशु, घोड़ा, कुत्ता, सुअर या अन्य के चौपाया पशुओं को रखने, मुर्गी पालने के लिए करता है तो इसके लिए नगर पालिका की अनुमति लेना आवश्यक है, परंतु इसकी निर्धारित फीस भी जमा करवानी होगी। उसकी निर्धारित फीस भी जमा करवानी होगी कि मैं अपने क्षेत्र में, परिसर क्षेत्र में जहाँ रह रहा हूँ या शहर में कहीं पर भी इसका पशुपालन हो रहा है। परंतु परंतु नगर पालिका किसी लिखित आदेश द्वारा पशुओं या पक्षियों के किसी वर्ग को ऐसी अनुज्ञप्ति से या किसी ऐसे प्रयोजन से जिसके लिए पशुओं या पक्षियों को ऐसे ऐसे रखे जा सकेंगे और उनकी छूट प्रदान की जा सकती है। ऐसे पक्षियों को यानी आ, कुछ पशुओं के लिए वो नगर पालिका अनुमति भी दे सकती है कि आपको ये अनुमति दी जाती है कि आप इन पशुओं को वहाँ पर रख सकते हो, इसकी छूट भी प्रदान कर सकती है। कतिपय पशुओं पक्षियों का अभिग्रहण, यानी कुछ पशुओं और पक्षियों को नगर पालिका अधिग्रहित भी कर सकती है, अभिग्रहण भी कर सकती है। जैसे कहीं लावारा आवारा पशु घूम रहे हैं और वो ज़्यादा उत्पात मचा रहे हैं, न्यूसेंस फैला रहे हैं, तो उन पशुओं को वो नगर पालिका है वो अधिग्रहण कर सकती हैं, उनको नीलाम कर सकती हैं, कुर्की कर सकती हैं उसकी, लेकिन वो उसका कोई मालिक नहीं होना चाहिए। अगर मालिक हैं तो कुर्की के बाद वो अगर उनको अधिग्रहण कर लिया, अभिग्रहण कर लिया, तो फिर मालिक जाएगा उसका और वहाँ से कुछ फीस दे करके, कुछ टैक्स वगैरह, कुछ पैसे दे करके फिर उन पशुओं को छुड़वाएगा। यदि कोई ढोर, घोड़ा, सुअर, कुत्ता आदि चौपाया पशु पक्षी किसी भूमि परिसर में रखा जाता है या किसी मार्ग या सार्वजनिक स्थान पर घूमता हुआ या भटका हुआ या रस्सी से बांधा हुआ पाया जाता है, तो मुख्य नगरपालिका अधिकारी ऐसे पशुओं का अभिग्रहण करने का निर्देश दे सकेगा और उनको ऐसे स्थान पर परिबद्ध कराएगा या हटवाएगा या रखवाएगा जो नगर पालिका ने निर्धारित कर रखा है। लोग एक व्यक्ति ने क्या किया, सड़क के किनारे ही अपना खूंटा रोप दिया और गायों को बांध दिया, तो वो वहाँ पर उसको उसको वहाँ नगर पालिका उसको वहाँ से हटवाएगी, हटवा करके उसको निश्चित स्थान पर जहाँ रखना है वहाँ रखवाएगी। उसके बदले में उसको टैक्स कर फीस वगैरह भी देना पड़ेगा। इन पशुओं के परिबद्ध करने, अभिग्रहण करने, हटाने पर हुए खर्चे की वसूली पशु को नीलाम करके भी किया जा सकता है। कोई पशु है सड़क पर बंधा हुआ है, उसको ले गए, मालिक आया नहीं, छुड़वाया नहीं, तो उसका नीलाम कर दिया और वो पैसा है वो नगर पालिका निधि में जमा हो जाएगा। परंतु इन पशु पक्षी का दावा करने वाला व्यक्ति अभिग्रहण के सात दिवस के भीतर उन पशुओं को नगर पालिका द्वारा अभिग्रहण और परिबद्ध करने पर हुए खर्च का भुगतान करके, यानी सात दिन के भीतर वो व्यक्ति जाएगा, जाकर के उसका जो भी खर्चा हुआ है उसको वहाँ से पशु को उठाने, ले जाने, रखने, चारा खिलाने वगैरह में, पानी पिलाने, जो भी खर्चा हुआ है उस पशु पर उसका भुगतान करेगा और फिर उसको वो छुड़वा सकेगा। लेकिन उसे स्वामित्व का साक्ष्य प्रस्तुत करना पड़ेगा। यानी कोई गाय है, राठी नस्ल की गाय है जो एक टाइम में तीस पच्चीस लीटर दूध देती है, देती है पच्चीस तीस लीटर, कुछ गायें हैं ऐसी अनुकूल वातावरण मिलने पर, तो तो वो वो कोई दूसरा मालिक जाकर के ये तो गाय मेरी है मैं और उसको छुड़ा के ले जाए, नहीं, उसको सिद्ध करना पड़ेगा कि ये गाय मेरी है, साक्ष्य प्रस्तुत करना पड़ेगा, तभी वो उसको छुड़वा सकेगा।
पशु पक्षी के विक्रय या नीलामी से प्राप्त राशि से हुए खर्च को घटाने के बाद शेष बची राशि नगर पालिका अधिकारी द्वारा जमा कर दिया जाएगा। और अगर 90 दिवस के भीतर उस पशु पक्षी का स्वामी द्वारा कोई दावा नहीं किया जाता है तो वह राशि नगर पालिका निधि में जमा हो जाएगी। यानी किसी पशु को नगर पालिका ने परिबद्ध कर दिया है, बांध दिया है उसको लेकर के, क्योंकि वो सार्वजनिक स्थान पर बंधा हुआ था, तो सात दिवस के भीतर उसको छुड़ा छुड़ाना पड़ेगा। और अगर उसकी नीलामी हो गई तो नीलामी के बाद नब्बे दिवस के भीतर वह उस नीलामी के पैसे का दावा कर सकता है, लेकिन नगर पालिका उसका सारा खर्चा देने के बाद उसका दावा स्वीकार करेगी। दो सौ उनचास में संक्रमित कुत्तों पशुओं पर कार्रवाई, यानी जो पशु किसी बीमारी से संक्रमित हो गए हैं तो उनके लिए भी एक निश्चित स्थान बनाया जाएगा और उन पशुओं को वहीं पर रखा जाएगा। जैसे ध्यान हो तो लंपी हुआ था, तो लंपी पशुओं में जो मरे थे उनके लिए एक स्थान निर्धारित किया गया था और बहुत सारे पशुओं को उनको गाड़ा भी गया था ताकि वो उनका ज़्यादा फैले नहीं वो वायरस। मुख्य नगर पालिका अधिकारी ऐसे कुत्तों पशु जो रेबीज से ग्रसित हैं, ये यहाँ पर विशेषकर रेबीज का उल्लेख हुआ है, या जिससे जिसके ग्रसित होने की संभावित है, संभावित किसी कुत्ते या अन्य पशुओं द्वारा काटा गया हो तो उसे नष्ट करा सकेगा और परिसीमित करा सकेगा। कहने का मतलब है रेबीज से ग्रसित कुत्ते या ऐसे पशु हैं जो रेबीज से हैं तो उन, उनको जो काटा गया, किसी और पशु को काटा गया है जो भी है, तो उनको वहाँ पर एक अलग स्थान पर रखा जाएगा। लोक नोटिस द्वारा यह निर्देश दे सकेगा कि ऐसी तारीख के बाद नोटिस में विनिर्दिष्ट किया गया कुत्ता अनुज्ञप्ति के बिना प्राइवेट व्यक्ति संपत्ति के रूप में मार्गों पर या अपने मालिक के घर के आसपास भटकते हुए पाए जाते हैं तो उन्हें नष्ट किया जाए। मान लो कोई कुत्ता है, वो रेबीज से ग्रसित है और मालिक को नोटिस दे दिया, मालिक को नोटिस दे दिया कि आपका कुत्ता रेबीज से ग्रसित है, आप उसको हटाओ या कैसे करके उसको वहाँ से दूर करो आवासीय क्षेत्र से, फिर भी वो नहीं करता है तो अब क्या करेगा, अब क्या करेगा वो नगर पालिका उस कुत्ते को वहाँ से उठाएगी और कहीं पर भी उसको भेजना है वो कार्रवाई कर सकेगी, वो कहीं दिखना नहीं चाहिए। और अगर रेबीज से ग्रसित कुत्ते जो आवारा कुत्ते हैं वो अगर रेबीज से ग्रसित हो जाते हैं तो नगर पालिका का दायित्व है कि वो उनको सबको पकड़े, गाड़ी में डाले और उनको दूर स्थान पर छोड़े या उनको नष्ट करवाए। परिसरों के भीतर पशुओं से न्यूसेंस रोकने की शक्ति, यानी परिसरों के भीतर पशुओं की वजह से, पशु पक्षियों की वजह से कोई अव्यवस्था उत्पन्न हो रही है तो उसे भी रोक सकता है। पचास में, यानी ध्यान दिया होगा तो अपन देखो 245 से लेकर 250 तक पशुओं से संबंधित हैं सारे के सारे, देखो सारे के सारे पशुओं से संबंधित हैं।
देखो 246 में क्या था? खुदाई था। 246 में खुदाई है। उसके बाद क्या है? खुदाई है, खुदाई का उसके बाद है वो सैंतालीस, अड़तालीस, उनपचास, पचास तक आवारा पशुओं के संबंध में है सारा के सारा। देखो केवल छियालीस में है, ये छियालीस है, छियालीस में है वो खुदाई से संबंधित है, खान खनिज कोई भी खुदाई का मामला है। किसी परिसर का उपयोग, उपयोगिता, किसी परिसर की उपयोगिता जो कोई पशु या पक्षी रखता है, यानी कि किस कोई कोई परिसर है कि किसी परिसर का उपयोग, इसको उपयोग कर लो, उपयोग आ, किसी पशु पक्षी को रखने में करता है और उसे अनुज्ञप्ति प्राप्त है, अगर ऐसा पशु भी न्यूसेंस उत्पन्न करता है तो नगर पालिका अधिकारी उसे रोकने का आदेश देगा। यानी जैसे कोई कुत्ता है, बड़ा कुत्ता है, वो बड़े बड़े कुत्ते होते हैं ना, जर्मन शेफर्ड, लेब्राडोर टाइप के जो बड़े कुत्ते होते हैं, किसी ने पाल रखा है और वो इतना बुरी तरह से भौंकता है कि पड़ोसी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, तो वो नगर पालिका को शिकायत करेगा कि कहेगा कि आपका कुत्ता बहुत ज़्यादा भौंकता है, तो उसको भी कंट्रोल करने का करने की शक्ति है नगर पालिका के पास। यदि निर्धारित कालावधि की समाप्ति पर भी न्यूसेंस नहीं रोका जाता है तो ऐसे पशु पक्षी को रखने की अनुज्ञप्ति रद्द की जा सकती है। और यदि स्वामी अधिभोगी मुख्य नगरपालिका अधिकारी के समाधान के लिए कोई संतुष्टिपूर्वक कार्य नहीं करता है, यानी उसको मालिक को कहने के बाद भी वो कोई काम नहीं करता है या न्यूसेंस नहीं रोक रहा है, तो उसकी अनुज्ञप्ति रद्द करने के बाद उस पशु पक्षी का अभिकरण कर नीलाम करके न्यूसेंस को रोका जा सकता है। उस पशु को वहां से नगर पालिका उठवा देगी। ये ये धारा अपन ने 200 कहाँ से की, 246 से लेकर 250 तक कर ली है।